अस्सलाम वालेकुम, मेरा नाम अली है और दोस्तों आज की इस वीडियो में हम लोग बात करने जाएंगे यूज फोन फ्रॉम 20K to 30K। 20 से तीस हज़ार रुपए की रेंज के अंदर पाकिस्तानी मार्केट में यूज फोन आपको कौन से कंसीडर करने चाहिए। और ये वीडियो इसलिए इंपॉर्टेंट मैं समझता हूँ क्योंकि अब हमें पाकिस्तानी मार्केट में अगर कोई नए फोन्स की बात करते हैं तो इस हिसाब से अगर इन यूज फोन को कंपेयर करते हैं तो वो परफॉर्मेंस या वो कैमरा सेटअप या वो गेमिंग परफॉर्मेंस प्रोवाइड नहीं कर रहे। और infinix और टेक्नो के अलावा इस रेंज के अंदर बाकी जितनी भी डिवाइस अवेलेबल हैं, या तो वो सेवन ट्वेंटी पी पिक्सल्स के साथ आ रही हैं विद I P S panel या नॉच लेके आ रही हैं या एटीन what की फास्ट चार्जिंग लेके आ रही हैं। और हमने अट्ठाईस से उनतीस मोबाइल जो है वो सिलेक्ट किए हैं। ब्रांड वाइज हम लोग आपको वीडियो में आज के जो है ब्रांड वाइज बताने वाले हैं कि अभी ब्रांड वाइज आपको ये ये डिवाइसेस जो हैं वो आपको बाय करनी चाहिए। ब्रांड्स के हिसाब से टाइम स्टैम्प अवेलेबल है। अगर आप अपना टाइम सेव करना चाहते हैं तो डायरेक्टली उस ब्रांड के ऊपर जा सकते हो, आपको टाइम स्टैम्प मिल जाएगी। हम कोशिश करेंगे कि आपको सारी की सारी चीज़ें क्लियर कर दें। अट्ठाईस उनतीस जो है फ़ोन है तो वीडियो थोड़ी सी लंबी हो सकती है। और यूज़ फ़ोन परचेज करने से पहले दो तीन चीज़ों को आप लोगों ने माइंड में रख लेना है। एक तो ये जितने भी फ़ोन हम लोगों ने बताए आपको, ये पीटी अप्रूव्ड हैं, डेढ़ दो साल पुराने फ़ोन भी हैं इसमें और इसमें कुछ लेटेस्ट फ़ोन भी हैं। साथ के साथ इनमें आपको gaming performance comparatively brand new phones भी अच्छी देखने को मिलेगी। और मेन चीज़ आती है भाई कैमरा सेंसर। बहुत ज़्यादा सवाल आते हैं कि बीस से तीस हज़ार रुपये की रेंज के अंदर कोई कैमरा फोन बताएं, तो भाई इस रेंज के अंदर इन सारे ही फोन्स को कैमरा सेंसर, कैमरा क्वालिटी में कोई भी कंपीट नहीं कर पाएगा, आया वो अड़तालीस मेगापिक्सल का कैमरा हो या चौंसठ मेगापिक्सल हो। तो I hope ये वीडियो आपको पसंद आएगी, कहीं भी हेल्पफुल लगती है लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब के साथ नोटिफिकेशन बेल आइकन को प्रेस कर लीजिएगा। अब मैं आपको ज्यादा बोर नहीं करता, वीडियो शुरू करते हैं। वेल, दोस्तों स्टार्ट करते हैं सबसे पहले ब्रांड samsung की तरफ से। लेकिन इससे पहले कि फोन्स की बात करें, मैं एक चीज़ आपको क्लियर कर देता हूं कि भाई जो प्राइस का आइडिया मैं दे रहा हूँ इसमें से हज़ार दो हज़ार कम ज़्यादा भी मिल सकता है, मतलब कम ज़्यादा हो सकता है, वो आप पे डिपेंड करता है कि आप शॉपकीपर से क्या बार्गेनिंग करते हो, या अगर आप ओएलएक्स से बाय करते हो तो क्या बार्गेनिंग करते हो, कंडीशन को बस आपने माइंड में रख लेना है। तो सबसे पहले ब्रांड पर हम लोगों ने रखा है samsung। नॉर्मली लोगों की कोशिश होती है कि samsung की कोई डिवाइस इस प्राइस सेगमेंट में यूज़ में मिल जाए। और ये तीनों जो फोन हम लोगों ने सेलेक्ट किए हैं, एक तो सुपर एमोलेड डिस्प्ले में आते हैं और साथ के साथ आपको टेन एटी पी रेजोल्यूशन प्रोवाइड करते हैं। हाँ, गेमिंग परफॉर्मेंस के हिसाब से आप लोगों ने जरा सर्च कर लेना है। इनमें कुछ ऐसे फोन हैं जो आपको गेमिंग परफॉर्मेंस जो है बेटर प्रोवाइड नहीं करेंगे, बट कैमरा सेंसर इनमें अच्छे देखने को मिलेंगे। कैमरा रिजल्ट कंपैरेटिवली बीस पच्चीस हज़ार रुपए की रेंज के जो फोन है उनके साथ आपको अच्छा देखने को मिलेगा। तो सबसे पहला फोन samsung का आता है गैलेक्सी ए थर्टी वन। स्क्रीन पर स्पेसिफिकेशन चल रही होंगी। इसको अगर आपने बाय करना है तो भाई आप इसको पच्चीस हज़ार रुपए के अराउंड, मैक्सिमम पच्चीस हज़ार रुपये रेट लिखा हुआ है मैंने, आप इसको बाईस से पच्चीस हज़ार रुपये की रेंज के अंदर जो है वो कंसीडर कर सकते हो। फुल एच डी प्लस का resolution, ten eighty P AMOLED display provide करता है और बाकी भी स्पेसिफिकेशन कैमरा के हिसाब से ठीक है। हाँ, यहाँ पर जो गेमिंग परफॉर्मेंस है वो अच्छी देखने को नहीं मिलेगी। और अगले फोन की बात करता हूँ तो ये फोन भाई हमारा उस टाइम हॉट फेवरेट आया कैमरा सेंसर की क्वालिटी में। यहाँ पर सिक्सटी एफ पी एस का गेम प्ले जरूर है, बट आपको जरा थोड़ा सा ना लैग जरूर देखने को मिलेगा, बट ये ज़्यादा पुराना फोन नहीं है, विदाउट वारंटी मिलने वाला है। वो है गैलेक्सी ए फिफ्टी वन। यहाँ पर आपको इन डिस्प्ले फिंगरप्रिंट सेंसर मिलता है, सुपर एमोलेड डिस्प्ले मिलता है, एक्सिनोस का नाइन सिक्स वन वन वाला हार्डवेयर है, बट थोड़ा बहुत यहाँ पर आपको परफॉर्मेंस, गेमिंग परफॉर्मेंस उस लेवल की नहीं मिलेगी। चार हज़ार एम एच बैटरी है, पंद्रह वॉट की फास्ट चार्जिंग है। हाँ, ये फोन अगर आप बाय करना चाहो तो आपको अराउंड 25 से तीस हज़ार रुपए की रेंज में ऑफर किया जाएगा, डिपेंड करता है किस कंडीशन में है। रिपेयर फोन बाय नहीं करना तो ये फोन आप 25 से तीस हज़ार रुपए की रेंज के अंदर जो है वो कंसीडर कर सकते हो। अगले फोन की बात करता हूँ तो यहाँ पर आपको गेमिंग परफॉर्मेंस बहुत बेटर देखने को मिलेगी। इवन यहाँ पर आपको जो है आ, वो जो कैमरा की क्वालिटी है वो भी बेटर देखने को मिलेगी। ये Samsung का Galaxy A seventy one, sixty hertz का रिफ्रेश रेट मिलता है। यहाँ पर आपको टेन एटी का रेजोल्यूशन देखने को मिलेगा। एड्रीनो सिक्स वन एट का जीपीयू विद स्नैपड्रैगन सेवन थर्टी देखने को मिलता है और साथ के साथ यहाँ पर आपको चौंसठ मेगापिक्सल का कैमरा देखने को मिल जाता है। और इस फोन के अंदर पच्चीस वाट की फास्ट चार्जिंग, पैंतालीस सौ एम एच की बैटरी है। और ये फोन भी आपको तीस हज़ार रुपए के अराउंड में नॉर्मल से नॉर्मल कंडीशन में अट्ठाईस हज़ार रुपया है, मैक्सिमम आप तीस इकतीस हज़ार रुपया इस फोन के अगेंस्ट जो है वो पे कर सकते हो। Samsung की ये तीन डिवाइसेस मुझे समझ आई हैं, इसके अलावा मुझे कोई भी इस रेंज के अंदर डिवाइस जो है वो समझ नहीं आई जिसके अगेंस्ट आप पैसे पे कर सकते हो। और ये डिवाइसेस आपको नॉर्मली ओएलएक्स या ऑफलाइन मार्केट में मिल जाती है। अगले ब्रांड की बात करते हैं तो ये है भाई realme, क्योंकि realme पिछले डेढ़ दो साल पहले जो था ना वो एक ऐसी डिवाइस प्रोवाइड करता था जिसमें कैमरा सेंसर अच्छा क्वालिटी होती थी और आ, हमें गेमिंग परफॉर्मेंस भी अच्छी देखने को मिलती थी। तो अब थोड़ा सा realme जो है इस स्पेस में नजर नहीं आता, बट ये यूज फोन आपको अच्छी कंडीशन में देखने को मिल जाते हैं। पहला फोन है realme का realme 5 Pro। No doubt यहाँ पर कैमरा सेंसर क्वालिटी भी अच्छी है, स्नैपड्रैगन का सेवन वन टू वाला हार्डवेयर देखने को मिलता है, पावर एफिशिएंसी भी है, साथ के साथ चार हज़ार एम एच की बैटरी है। अच्छी कंडीशन में अगर आपको बाईस से तेईस हज़ार रुपए की रेंज में या चौबीस हज़ार रुपए की रेंज में मिले तो यहाँ पर आप इस पर इन्वेस्ट कर सकते हो। Eight G B one two eight G B का वेरिएंट मिल जाता है। और येस, यहाँ पर कैमरा क्वालिटी मैं कहूँगा कि अब भी इस रेंज के सबसे अच्छी कैमरा क्वालिटी आपको प्रोवाइड करने वाला है। उसके अलावा realme की अगर अगली डिवाइस की बात करते हैं तो यहाँ पर भाई आपको एक नेक्स्ट लेवल की परफॉर्मेंस देखने को मिलनी मिलेगी। सिक्सटी एफ पी एस का गेम प्ले भी मिल जाता है, तीस वाट की फास्ट चार्जिंग मिल जाती है। जी हाँ दोस्तों, ये है realme 6। यहाँ पर आपको एक आईपीएस पैनल मिलता है, बट नाइन्टी एट्स का रिफ्रेश रेट है, कैमरा सेंसर बहुत अच्छा क्वालिटी का देखने को मिलता है, MediaTek Helio G ninety T मिलता है जो कि बहुत ज़्यादा ऑप्टिमाइज और साथ के साथ तीस वाट की फास्ट चार्जिंग है। तो realme 6 को अगर आप लोग बाय करना चाहते हो तो realme 6 अराउंड आपको पच्चीस से अट्ठाईस हज़ार रुपए की रेंज में इन्वेस्ट कर सकते हो। डिपेंड ऑन कंडीशन आपको बाईस तेईस हज़ार रुपये में भी ऑफर किया जाएगा, बट वो रिपेयर फोन होते हैं, मैंने इसमें थोड़ी सर्च की थी। और इसमें आपको जो है अच्छी कंडीशन में पच्चीस से सत्ताईस हज़ार रुपये की रेंज में ये फोन मिल जाता है। और ये जो इस रेंज के रिफर्ब फोन आ रहे हैं ना, जो नॉन पीटी आ रहे हैं, उनको अपने गेम प्ले के हिसाब से कंपीट करता है, क्योंकि यहाँ पर साउंड क्वालिटी भी आपको बेटर देखने को मिलेगी और कैमरा क्वालिटी भी बेटर देखने को मिलेगी। लेकिन अगर आप एक ऐसा फोन सर्च कर रहे हो जिसमें आपको कैमरा क्वालिटी भी अच्छी देखने को मिले तो वो है realme 6 Pro। Realme के अगर कोई फोन सर्च कर रहे हो, realme 6 Pro में आपको हार्डवेयर स्नैपड्रैगन का मिलता है, Snapdragon seven twenty G which is very optimise, और इसका कैमरा सेंसर मुझे बहुत क्वालिटी की अच्छी लगी थी। और यहाँ भी तीस वाट की डार्ट चार्जिंग और साथ के साथ आपको तैंतालीस सौ एम एच की बैटरी देखने को मिलती है। इस फोन को तीस हज़ार रुपए की रेंज में आप इजीली बाय कर सकते हो। आठ G B one two eight G B one two eight G B का वेरिएंट आपको देखने को मिल जाता है। तो realme की ये तीन डिवाइसेस अगर आपको इस प्राइस ब्रैकेट में मिलती है तो येस आप इस पर इन्वेस्ट कर सकते हो। अगले ब्रांड की बात करते हैं तो भाई ये बहुत ज़्यादा फेमस ब्रांड है और इसके बहुत सारे आपको फोन जो है वो देखने को मिलेंगे, वो है Xiaomi का। जी हाँ दोस्तों, Xiaomi के कुछ ऐसे फोन हैं जो कि आपको प्रीमियमनेस भी प्रोवाइड करेंगे, बिल्ड क्वालिटी भी बेटर प्रोवाइड करेंगे। और Xiaomi के हम लोगों ने सिर्फ दो फोन इस रेंज के सिलेक्ट किए हैं।
एक है Xiaomi का 9 Lite with Snapdragon hardware, Snapdragon 710 मिलता है और इसके साथ साथ आपको यहाँ पर कैमरा सेंसर भी अच्छी क्वालिटी का देखने को मिलता है, 48 मेगापिक्सल का मिलता है। साथ के साथ सुपर एमोलेड डिस्प्ले है, इन डिस्प्ले फिंगरप्रिंट सेंसर देखने को मिलता है, वाइब्रेंट कलर है, 18 वाट की फास्ट चार्जिंग को सपोर्ट करता है, चार हज़ार एम एच की बैटरी है। फ्रंट इसका आपको बत्तीस मेगापिक्सल का सेंसर मिलता है और ये फोन अगर आपको पच्चीस से छब्बीस हज़ार रुपए की रेंज में मिले तो भाई ये प्रायोरिटी पे रखना, because इसका जो डिस्प्ले है ना वो काफ़ी बेटर मिलेगा, क्योंकि यहाँ पर बिल्ड क्वालिटी भी आपको एक प्रीमियम फील वाली देखने को मिलेगी। साथ के साथ गेमिंग परफॉर्मेंस भी स्नैपड्रैगन की हार्डवेयर की जो स्नैपड्रैगन 710 की एक अच्छी देखने को मिलती है। अगले फोन की बात करते हैं Xiaomi का, तो ये वो फोन है जो कि बेजललेस एक्सपीरियंस प्रोवाइड करेगा, साथ साथ पॉपअप कैमरा प्रोवाइड करेगा, बट इसकी कंडीशन चेक कर लेना, ये दो ढाई साल पुराना है। अगर आपको ये फोन तीस हज़ार रुपये तक ऑफर किया जाता है तो इसकी तरफ जा सकते हो। Xiaomi का 9T है, ये इस प्राइस सेगमेंट में ईजिली मिल जाता है, अच्छी कंडीशन में भी मिल जाता है। इस फोन का आपको जो गेमिंग एक्सपीरियंस है वो भी बेटर होगा, because यहाँ पर स्नैपड्रैगन सेवन थर्टी जी सेवन थर्टी मिलता है, साथ ही साथ फोर्टी एट मेगापिक्सल का रियर पर कैमरा मिलता है, एट मेगापिक्सल का टेलीफोटो लेंस भी मिलता है, पॉपअप कैमरा में बीस मेगापिक्सल का सेंसर है और साथ के साथ यहाँ पर अठारह वाट की फास्ट चार्जिंग और चार हज़ार एम एच की आपको बैटरी देखने को मिलती है। तो Xiaomi की ये दो डिवाइसेस अगर आपको मिलती है तो आप जरूर कंसीडर कर सकते हो। उससे अगले ब्रांड की बात करते हैं तो Redmi brand आता है भाई। Redmi की इस रेंज में आपको बहुत सारी डिवाइसेस मिल जाएंगी जो कि आपका एक्सपीरियंस बेटर प्रोवाइड करने वाली है, आपको एक्सपीरियंस जो है वो बेटर प्रोवाइड करने वाली है। सबसे पहली डिवाइस की बात करते हैं तो ये है Redmi Note 9S। अब Redmi Note 9S easily आपको मार्केट में मिल जाता है, कैमरा रिजल्ट बहुत अच्छा है, इसका 22 से पच्चीस हज़ार रुपये आपको रेट ऑफर किया जाता है। सिक्स ईयर्स का रिफ्रेश रेट है, आईपीएस पैनल है, पंच होल डिस्प्ले मिलता है, ये अच्छी बात है, टेन एटी का रेजोल्यूशन मिलता है। साथ के साथ स्नैपड्रैगन सेवन ट्वेंटी जी बेटर है और इसका जो फोर्टी एट मेगापिक्सल सेंसर है वो मुझे बेटर देखने को मिलता है। और साथ के साथ एटीन what की फास्ट चार्जिंग है। और इसी का जो कजन ब्रदर था जिसका जो अपर वेरियंट था वो था Redmi Note nine Pro, same shape है, बस रियर पर 64 मेगापिक्सल और 30 वाट की फास्ट चार्जिंग उसमें मिलती है। बाकी कंडीशन आपने चेक कर लेनी है। इस फोन के अगेंस्ट भी आप पच्चीस हज़ार रुपए की रेंज में आराम से जो है वो पैसे पे कर सकते हो। और मुझे ये लगता है कि ये फ़ोन आपको कैमरा रेजोल्यूशन कंपैरेटिवली इस प्राइस सेगमेंट के जितने भी बॉक्स बैक फ़ोन अवेलेबल है उनसे बेटर प्रोवाइड करने वाला है। माइंड my word, मुझे ये बहुत फ़ोन अच्छे लगते थे। और यहाँ पर आपको बिल्ड क्वालिटी भी ग्लास मिलती है, ये एक सुपेरियरिटी बनाती है Redmi Note nine, Note nine Pro और Redmi Note 9S। लेकिन अगर आप एक गेमर हो जिसको भाई सिक्सटी एफ पी एस पे गेम प्ले करना है और एक आपको बिल्कुल वैल्यू फॉर मनी गेमिंग चाहिए, बट इसकी थोड़ी सी बैटरी हेल्थ आपको थोड़ी सी कम मिलेगी। Redmi Note 9 Pro, Redmi Note 9S में पाँच हज़ार एम एच की थी, लेकिन अगर Redmi Note 9, Note 8 Pro आपको कोई ऑफर करता है बाईस से पच्चीस हज़ार रुपए की रेंज के अंदर, तो येस आप इस पर इन्वेस्ट कर सकते हो। मीडियाटेक हीलियो जी नाइन्टी टी मिलता है, गेमिंग परफॉर्मेंस बहुत अच्छी, अपने टाइम का बहुत अच्छा फोन था, इजीली अच्छी कंडीशन में ये आपको बाईस से तेईस हज़ार रुपए की रेंज में मिल जाता है, टेन एटी पी रेजोल्यूशन है। साथ के साथ इसका कैमरा भी आपको बेटर देखने को मिलेगा और साथ के साथ यहाँ पर आपको जो है वो बैटरी चार्जिंग भी जो है वो एटीन वाट की फास्ट चार्जिंग मिलती है, पैंतालीस सौ एम एच की बैटरी मिलती है। तो इस फोन को भी आप पच्चीस हज़ार के अगेंस्ट जो है वो देख सकते हो। अगली डिवाइस की बात करते हैं तो अगली डिवाइस निकल कर आती है भाई इसी Redmi के ब्रांड की Redmi Note 10। ये रिसेंटली लॉन्च फोन है, मेहमान बन के आया था, बट इस फोन को आप as a display phone use कर सकते हो, as a camera phone use कर सकते हो। गेमिंग परफॉर्मेंस ना तो Redmi Note 9S की जैसी प्रोवाइड करेगा, Note 9 Pro जैसी प्रोवाइड करेगा, या नोट एट प्रो तो बिल्कुल भी कंपीट नहीं करता, बट इस फोन को आप कंसीडर कर सकते हो और ये आपको वारंटी में फोन मिल जाता है पच्चीस से सत्ताईस हज़ार रुपये की रेंज के अंदर, डिपेंड करता है किस कंडीशन में है। हाँ, रिपेयर्ड फोन की तरफ मत जाना, ये फोन किंग है भाई इस प्राइस सेगमेंट का, मैंने इसको बहुत ज़्यादा कंपेयर किया हुआ है और मैं कोशिश करूंगा कि इन फोन्स के जो कंपेरिजन या थोड़े से बहुत मैंने वीडियोस बनाई हुई हैं उनका लिंक भी आपको डिस्क्रिप्शन में दे दूँ ताकि आप अगर डिटेल में चेक करना चाहो तो वो भी चेक कर सकते हो, बट डिपेंड करता है कि आप किस कंडीशन में बाय कर रहे हो। अगले फ़ोन की बात करता हूँ। अब इस फ़ोन को आप ऐसी प्रायोरिटी पे रखना, मतलब अगर आपको इनमें से कोई फ़ोन ना मिले तो इस फ़ोन को जरूर बाय कर सकते हो। ये भी रिसेंटली लॉन्च फ़ोन है, ये वारंटी में आपको इजीली मिल जाएगा, छह जीबी एक सौ अट्ठाईस जीबी का variant, Redmi Note ten five G। बस इसको आप गेमिंग परफॉर्मेंस के लिए ले सकते हो। नाइन्टी एट्स का एक I P S panel है, बट कैमरा इतना अच्छा नहीं है as compare to Redmi Note ten या as compare to Redmi Note eight Pro या नोट नाइन प्रो। तो बस आपको इसको जो कंसीडर करना है वो कुछ चौबीस पच्चीस हज़ार रुपये में कंसीडर कर लेना है अगर आपको Redmi के ये फ़ोन नहीं मिलते। इसी तरीके से हम लोग बात करते हैं कुछ अगले ब्रांड की, तो ये है भाई अगला ब्रांड poco, सब ब्रांड है Xiaomi का। तो poco की भी कुछ डिवाइसेस आपको इस रेंज में मिलेंगी। Poco M three Pro five G hardware Snap Dimensity seven hundred U के साथ आता है। यहाँ भी आपको कैमरा क्वालिटी तो इतनी अच्छी नहीं मिलेगी, बट परफॉर्मेंस आपको अच्छी मिलेगी। अठारह वाट की फास्ट चार्जिंग है और इस फोन को भी आप चौबीस पच्चीस हज़ार रुपये की रेंज में इजीली कंसीडर कर सकते हो, जैसा कि Redmi Note ten five G का मैंने आपको बताया, इसको भी आप कंसीडर कर सकते हो। लेकिन poco की एक डिवाइस तीस हज़ार रुपये की किंग होगी भाई, जो कि आपको परफॉर्मेंस भी नेक्स्ट लेवल प्रोवाइड करेगी, साथ के साथ आपको डिस्प्ले भी हंड्रेड एंड ट्वेंटी हर्ट्ज का रिफ्रेश रेट जो है वो प्रोवाइड करेगी। और ये मेरे हिसाब में poco का अब तक का सबसे वैल्यू फॉर मनी डिवाइस था। अगर हम लोग बिलो देन फोर्टी थाउजेंड की बात करते हैं, ये है Poco X three. Easily कुछ वारंटी में मिल जाता है, तीन चार पाँच माह की वारंटी में आपको इजीली मिल जाता है। तीस हज़ार तक ऑफर किया जाता है, six point six seven inches, hundred and twenty hertz, Snapdragon seven thirty two G, पाँच हज़ार एक सौ बीस एम एच की बैटरी, तैंतीस वाट की फास्ट चार्जिंग, डुअल स्पीकर, और ये परफॉर्मेंस भी आपको अच्छी प्रोवाइड करेगा। इवन यहाँ पर कैमरा भी सिक्सटी फोर मेगापिक्सल का मिलता है। तो अगर आपको poco की कोई डिवाइस लेनी है तो Poco M three Pro चौबीस पच्चीस हज़ार रुपये और Poco X three को अगर आप कंसीडर करते हो तीस हज़ार रुपये में ईजिली आप बाय कर सकते हो, डिपेंड ऑन कंडीशन। साफ सुथरा फोन वैसे ईजिली इतने पैसों में मिल जाता है। अब OPPO lovers की भी बात करते हैं भाई। OPPO lovers के लिए अगर आप OPPO की कोई डिवाइस ढूंढ रहे हो इस प्राइस सेगमेंट में, तो OPPO के F series के कुछ मेहमान वाले फ़ोन, जैसे मतलब जल्दी जल्दी आते थे, जल्दी जल्दी बंद हो जाते थे, उन फ़ोन्स को आप कंसीडर कर सकते हो। बस सुपर एमोलेड या इन डिस्प्ले फिंगरप्रिंट सेंसर के लिए या थोड़ी बहुत कैमरा की जो ब्यूटिफिकेशन मिलती है। पहला फ़ोन है OPPO F15। इसके अंदर आपको गेमिंग परफॉर्मेंस तो अच्छी नहीं मिलेगी, बट हाँ डिस्प्ले आपको अच्छा मिल जाएगा, नॉच वाला है, फास्ट चार्जिंग भी मिल जाएगी। पच्चीस हज़ार के अराउंड इसको जो है वो कंसीडर कर सकते हो। और इसी का जो अगला वेरिएंट था OPPO F17, इसकी बिल्ड क्वालिटी बहुत बेहतर है, लेदर वाला अगर आपको मिलता है, स्लिम फोन है, खूबसूरत है। अगर आप एक ऐसे यूजर हो जिसको भी कैजुअल यूजेज चाहिए, क्योंकि यहाँ पर स्नैपड्रैगन सिक्स सिक्स टू वाला hardware eight G B one two eight G B के वेरिएंट में, ये फोन भी अगर आपको कुछ सत्ताईस अट्ठाईस हज़ार रुपये की रेंज में मिले तो F17 को भी आप कंसीडर कर सकते हो। लेकिन OPPO के कुछ ऐसे फोन भी हैं जो कि थोड़े से पुराने हैं, बट इस रेंज के अंदर आपको थोड़ी सी अच्छी क्वालिटी के देखने को मिल जाते हैं। इससे पहले F19 अभी जो रिसेंटली क्लोज हुआ है ना, ये भी फोन आपको तीस हज़ार रुपए की रेंज में मिल जाता है। ये वही एक्सपीरियंस प्रोवाइड करेगा जो कि F17 provide करता था, बट यहाँ पर छह जीबी एक सौ अट्ठाईस जीबी का वेरिएंट है। हाँ, ये आपको काफी अच्छी वारंटी में मिल जाता है, तो आप F19 की तरफ भी जा सकते हो। लेकिन OPPO के जो पहले वाले फोन है वो मुझे लगता है कि थोड़े से बेटर है इस प्राइस सेगमेंट में। एक तो eight G B two fifty six G B या eight G B one two eight G B का आपको जो है वो वेरियंट भी ऑफर करते हैं, बस गेमिंग परफॉर्मेंस में थोड़ा सा कॉम्प्रोमाइज आपको करना पड़ेगा। Oppo Reno two F bezelless display, popup camera, साथ के साथ यहाँ पर कैमरा क्वालिटी मुझे अच्छी लगी थी उस टाइम के हिसाब से भी। और अब भी अगर हम तीस हज़ार रुपये की रेंज में अगर कोई ढूंढ रहे हो OPPO का ही फ़ोन, तो OPPO रेनो टू एफ अगर आपको मिलता हो तो तीस हज़ार तक आप कंसीडर कर सकते हो for a camera perspective, not for a gaming perspective. और उसके साथ साथ रेनो थ्री दो साल पुराना फ़ोन है, लेकिन आप इसको भी कंसीडर कर सकते हो इसी प्राइस सेगमेंट में। एमोलेड डिस्प्ले और OPPO के सारे फोन इस रेंज के अंदर जो यूज मिलते हैं वो AMOLED display, in display fingerprint sensor वाले मिलते हैं। कैमरा कैटेगरी रेनो थ्री की बेटर होगी रेनो टू एफ से या एफ सेवनटीन या एफ नाइनटीन या एफ, एफ फिफ्टीन की अगर बात करते हैं तो रेनो थ्री को भी आप तीस हज़ार रुपये की रेंज में ईजिली कंसीडर कर सकते हो। अगले ब्रांड की बात करते हैं तो ये भाई निकल कर आता है Vivo. अब Vivo के हम लोग फैन है भाई एमोलेड डिस्प्ले की वजह से, और Vivo कंटिन्यूसली इस रेंज के अंदर अब आईपीएस पैनल को जो है वो पुश कर रहा है। I think जो स्पेस बनी हुई है ना कि माल अवेलेबल नहीं है, स्टॉक अवेलेबल नहीं है बाकी ब्रांड्स की तरफ, तो उसको जो है वो कैश करवा रहा है Vivo। लेकिन Vivo के कुछ यूज फोन आपको ईजिली मिल जाते हैं जो कि थोड़ी सी जनरेशन के पुराने हैं। एस सीरीज Vivo की बहुत फेमस सीरीज थी, S five, S one pro जो है वो आठ जी बी एक सौ अट्ठाईस G B Snapdragon six six two एक एमोलेड डिस्प्ले लेके आता है, साथ के साथ इन डिस्प्ले फिंगरप्रिंट सेंसर लेके आता है। हाँ, स्नैपड्रैगन सिक्स सिक्स टू है या सिक्स सिक्स फाइव आपको मिलता है तो यह गेमिंग परफॉर्मेंस वो नहीं मिलेगी, बट कैमरा क्वालिटी ठीक मिल जाती है। बाईस से तेईस हज़ार रुपये की रेंज में या पच्चीस हज़ार रुपये की रेंज में आपको मिलता है। डिपेंड ऑन कंडीशन आप इसको मैक्सिमम पच्चीस हज़ार, मिनिमम बाईस एक हज़ार रुपये तक अच्छी कंडीशन में फ़ोन को कंसीडर कर सकते हो। और इसके साथ साथ मिलता जुलता एक और फ़ोन है Vivo का ही वाई फिफ्टीन करके मॉडल था, वाई फिफ्टी वन करके मॉडल था, वो भी आपको इसी रेंज के अंदर मिल जाता है। उसके अंदर भी आपको यही सेम परफॉर्मेंस मिलेगी, सेम कैमरा सेटअप है, बस रैम और रोम का थोड़ा बहुत डिफरेंस था। और वो नया जब बंद हुआ था वो तीस हज़ार रुपये का था, तो अगर अगर आपको बाईस तेईस हज़ार रुपये की रेंज में मिलता हो तो वाई फिफ्टी वन को आप ज़रूर कंसीडर कर सकते हो। लेकिन Vivo के कुछ we series के फ़ोन भी इस रेंज के अंदर मिल जाते हैं, जैसा कि Vivo का वी सेवनटीन है। अब यहाँ पर eight G B two fifty six G B का वेरिएंट आया था, नॉच वाला डिस्प्ले नहीं था, आपको पंच होल डिस्प्ले मिलता था, इन डिस्प्ले फिंगरप्रिंट सेंसर मिलता था, और परफॉर्मेंस के लिए यहाँ पर आपको Snapdragon six seventy five eleven N M fabrication process पे था ये हार्डवेयर, लेकिन ये काफ़ी अच्छा काम करता हुआ नजर आया। और इस फोन के अंदर जो कैमरा सेटअप है वो, वो आपको अच्छा देखने को मिलेगा। साथ के साथ आपको यहाँ पर पैंतालीस सौ एम एच की बैटरी मिलती है, अट्ठारह वॉट की फास्ट चार्जिंग है। इस फोन को आप कंसीडर करते हो तो बस जस्ट फॉर कैमरा जो है वो कंसीडर कर सकते हो। नो डाउट स्नैपड्रैगन सिक्स सेवेंटी फाइव की परफॉर्मेंस एक अच्छी थी उस जमाने के हिसाब से, लेकिन अब स्नैपड्रैगन सेवन ट्वेंटी जी वाले भी हार्डवेयर मिल जाते हैं, गेमिंग परफॉर्मेंस उस टाइप की नहीं मिलेगी, बट एमोलेड डिस्प्ले के हिसाब से आप इसको जरूर पंच होल डिस्प्ले के साथ जो है वो कंसीडर कर सकते हो। तीस हज़ार रुपये की रेंज में आपको ये वाला वेरिएंट ईजिली मिल जाता है मार्केट में। और उसके साथ साथ ही Vivo का अभी कुछ थोड़ा ही पुराना फोन है, एक डेढ़ साल पुराना फोन है, Vivo V twenty S C, जो कि स्नैपड्रैगन सिक्स सिक्स टू के साथ था, और यहाँ पर आपको नॉच वाला डिस्प्ले जरूर देखने को मिला था, but AMOLED in display fingerprint sensor, eight G B one two eight G B का वेरिएंट, बट इस फोन का कैमरा आपको बेटर देखने को मिलेगा। और इस फोन को आप कंसीडर कर सकते हो कुछ अराउंड अट्ठाईस से तीस हज़ार रुपए की रेंज के अंदर ईजिली मिल जाता है भाई मार्केट में, और अच्छी कंडीशन में भी आपको मिल जाता है। तो Vivo यूजर्स के लिए यही फोन है जो कि कंसीडर करने। आईपीएस पैनल वाला फोन तो भाई बिल्कुल भी कंसीडर मत करना, चाहे वो नया मिल रहा हो चाहे वो यूज मिल रहा हो, इस रेंज के अंदर एमोलेड पैनल की प्रायोरिटी रख सकते हो। उसके अलावा अगर बात करते हैं कुछ और कंपनीज की, तो भाई infinix को हम कैसे भूल सकते हैं। infinix ने भाई इन दो सालों में ढेर लगाया हुआ था डिवाइसेस का। तो infinix की तरफ से बहुत सारी डिवाइसेस आती हैं, जैसा कि infinix का आपको जीरो एट जो है वो कुछ ही पुराना फ़ोन है, हालांकि नया भी तीस एक हज़ार रुपये में मिलता रहा है, लेकिन इस फ़ोन के अंदर आपको कैमरा क्वालिटी भी बेटर मिलेगी, नाइन्टी हर्ट्ज़ का डुअल पंच होल कटआउट मिलता है, आईपीएस पैनल ज़रूर है बट यहाँ पर आपको तैंतीस वाट की फास्ट चार्जिंग भी मिलती है, कैमरा सेटअप भी अच्छा मिलता है, मीडियाटेक हीलियो जी नाइन्टी टी मिलता है बट फोर्टी एफ पी एस को सपोर्ट करता है। येस, गेम प्ले इतना बुरा नहीं है, लेकिन इसकी भी कंडीशन चेक कर लेना, ये आपको कुछ वारंटी में ज़रूर मिल जाएगा। पच्चीस एक हज़ार के अराउंड इस फोन के अगेंस्ट आप इजीली पे कर सकते हो। कंपैरेटिवली जो infinix के इस रेंज के अंदर फोन अवेलेबल है उनसे ज़्यादा अच्छी परफॉर्मेंस आपको ये, अ, कैमरा भी और साथ के साथ परफॉर्मेंस भी अच्छी प्रोवाइड करने वाला है। इसी तरीके से infinix का अगला फोन है भाई infinix का नोट टेन प्रो, जो कि रिसेंटली अभी क्लोज हुआ है, तो ये आपको जो वारंटी में मिल जाएगा। हाँ, यहाँ पर मैं कहूँगा कि डिस्प्ले उस तरह का नहीं है जैसा कि infinix जीरो एट का था, बट यहाँ पर टेन एटी पी रेजोल्यूशन आपको मिलता है, नाइन्टी हर्ट्ज़ का रिफ्रेश रेट मिलता है, साथ के साथ मीडियाटेक हीलियो जी नाइन्टी फाइव मिलता है, जो कि गेमिंग के हिसाब से ओके है। बैलेंस एक हार्डवेयर है, तैंतीस वाट की फास्ट चार्जिंग है, पाँच हज़ार एम एच की बैटरी है, कैमरा भी यहाँ पर ओके है, लेकिन जीरो एट का मुझे ज़्यादा बेटर लगा था। बट ये फोन आपको इजीली अच्छी कंडीशन में मिल जाता है। अगर आप एक ऐसे पर्सन हो जिसको वारंटी वाला फोन लेना है तो येस, infinix के इस फोन को आप अट्ठाईस हज़ार पच्चीस से अट्ठाईस हज़ार डिपेंड करता है किस कंडीशन में, eight G B one two eight G B के साथ आपको इजीली मिल जाता है। लेकिन infinix के कुछ रिसेंटली लॉन्च फोन भी आपको जो है ना वो यूज़ मिल जाते हैं, जैसा कि infinix ने अभी रिसेंटली, अ, infinix नोट इलेवन को लॉन्च किया है, छः जी बी एक सौ अट्ठाईस जी बी, वैसे नया तो उनतीस हज़ार रुपये का है, लेकिन कुछ लोगों को पसंद नहीं आता, वो फ़ौरन से इसको सोल आउट कर देते हैं। तो ये फ़ोन आप पच्चीस छब्बीस हज़ार रुपये की रेंज में छः जी बी एक सौ अट्ठाईस जी बी यूज़ में आपको दस ग्यारह वारंटी में मिल जाता है। एमोलेड डिस्प्ले है, camera not good as much as other phone have, but यहाँ पर आपको डिस्प्ले जो है वो एमोलेड मिलता है, जो कि एक अच्छी चीज़ बनाता है। और अगर आप वारंटी में कोई फ़ोन लेना चाहो तो ले सकते हो। तैंतीस वाट की फास्ट चार्जिंग की अपडेट आ गई तो उसके बाद सॉल्व हो गया था। और infinix का यहाँ पर infinix जीरो एक्स नियो भी आपको इजीली इस प्राइस सेगमेंट में मिल जाता है, दस ग्यारह माह की वारंटी में है, आप इस पर भी इन्वेस्ट कर सकते हो। ये भी मीडियाटेक हीलियो जी नाइन्टी फाइव के साथ आता है। इसका कैमरा मुझे कंपैरेटिवली infinix नोट टेन प्रो अच्छा मिला और यहाँ पर आपको वो टेलीफोटो लेंस टाइप और जूम लेंस भी मिल जाता है, तो यहाँ पर आप इसको भी जो है वो कंसीडर कर सकते हो। बस इसमें एटीन वाट की फास्ट चार्जिंग है, बट इसका अगर लेदर एडिशन आपको अट्ठाईस से तीस, अट्ठाईस हज़ार, मतलब तीस हज़ार, साढ़े तीस हज़ार तो नए का है, पच्चीस से अट्ठाईस हज़ार रुपये की रेंज के अंदर डिपेंड करता है कंडीशन पर, तो आप इसकी तरफ भी जा सकते हो। अब infinix के यही फोन थे और infinix के कजन ब्रदर टेक्नो को हम नहीं भूल सकते भाई। टेक्नो की सिर्फ एक डिवाइस को आप इस रेंज के अंदर कंसीडर कर सकते हो, बाकी मैं आपको नहीं कहूंगा, क्योंकि ये डिवाइस मुझे लगता है कि टेक्नो की बहुत अच्छी डिवाइस थी जो कि अब तक Pakistan की मार्केट में लॉन्च की गई है। ये है टेक्नो कैमन एटीन। ये वो डिवाइसेज हैं भाई कि जिनके अंदर आपको ना कुछ ना कुछ स्पेसिफिकेशन कहीं ना कहीं बेटर मिल रही होंगी, कहीं ना कहीं कॉम्प्रोमाइज वाली मिल रही होंगी, बट आप इनको जरूर कंसीडर कर सकते हो। और मैंने ब्रांड वाइज कवर करने की वजह भी यही बनाई है भाई कि अगर आप स्पेसिफिक किसी ब्रांड का फोन ढूंढ रहे हो तो आपको क्लियर हो जाए कि अभी इन फोन्स के ऊपर इन्वेस्ट करना है, इससे पुराने फोन्स के अंदर इन्वेस्ट नहीं करना। अब इस रेंज के अंदर रीफर फोन एसेट एसेट प्लस भी आते हैं भाई, उनके अंदर बैटरी का भी इशू है, उनके डिस्प्ले भी कॉस्टली है। एक तो वो गेमिंग, गेमिंग परफॉर्मेंस उस तरह प्रोवाइड नहीं करेंगे, उनके अंदर कैमरा सेंसर की क्वालिटी अब वो नहीं मिलती जो कि इन फोन्स के अंदर है। और ये अट्ठाईस से उनतीस फोन इकट्ठे करने का मकसद भी यही है कि आपको अंदाजा हो सके। और ये वीडियो मैक्सिमम आपको जो हेल्प करने वाली है ना वो मार्च तक ही करने वाली है, क्योंकि मार्च तक अभी इस प्राइस सेगमेंट में तो कोई ज़्यादा फ़ोन तो नहीं है नए वाले, इसी वजह से हमने यूज फ़ोन की वीडियो बनाई है। और ईजिली अगर आप एक्सप्लोर करोगे थोड़ा सा, थोड़ा सा घूमना फिरना तो पड़ेगा, आपको ये फ़ोन मिल जाएंगे। हर पर्सपेक्टिव के हिसाब से इनका जितने भी फ़ोन है इनकी कैमरा क्वालिटी एटलीस्ट आपको बेटर मिलेगी, जो कि इस रेंज के ब्रांड न्यू फ़ोन मिलते हैं। और साथ के साथ जो गेमिंग फ़ोन अच्छे थे, जो गेमिंग पर्सपेक्टिव के हिसाब से अच्छे थे, वो भी मैंने आपको बता दिया। इस रेंज के दो ही फ़ोन गेमिंग के हिसाब से मुझे अच्छे लगे हैं, जैसा कि realme 6 है और Redmi Note 8 Pro है, जो कि 60 एफ पी एस पर गेम प्ले करते हैं। कंपैरेटिवली जितने भी फ़ोन हैं इन सबसे आपको गेम प्ले अच्छा प्रोवाइड करेंगे, डिपेंड ऑन कंडीशन कि आपको क्या कंडीशन देखने को मिलती है। I hope ये वीडियो आपको हेल्पफुल लगी होगी। हमने बड़े सिंपल वे से बनाई है ताकि आपको डायरेक्टली डिवाइसेस के बारे में पता लग जाए, और आप मजीद इनकी स्पेसिफिकेशन भी अगर देखना चाहते हो या इनका कोई रिव्यूज़ देखना चाहते हो तो आप इनका कोई भी नाम लिख के, मतलब इनका नाम लिख के, जैसे कि realme 6 है उसके आगे mastech लिखोगे तो हमारे रिव्यूज़ भी हमारे चैनल पर अवेलेबल हैं, डायरेक्ट जा सकते हो। काफ़ी सारी डिवाइसेज हैं, लिंक डिस्क्रिप्शन में देंगे तो आप लोग भी थोड़ा सा पजल हो जाओगे। तो एक शॉर्टकट मैंने आपको बता दिया है, उसको भी आप सर्च कर सकते हो। आपको कैसी लगी video, do let me know in the comment section. बस आज की वीडियो में इतनी ही, मुलाकात होगी नई वीडियो में किसी नई अनबॉक्सिंग, किसी नए रिव्यू, किसी नए कंपैरिजन के साथ। तब तक मुझे दें इजाजत। मैं हूं अली अब्बास mastech से, Pakistan पाइंदाबाद। अल्लाह हाफिज़।